Hello everyone, welcome to my YouTube channel cooking and more with Gauri and I am Gauri. आज हम पनीर की एक रेसिपी बनाने जा रहे हैं जो बहुत ही सिंपल तरीके से बनाएंगे और बहुत कम समय में बनाएंगे। ये paneer recipe बिना लहसुन प्याज के बनाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। हम आज बनाने जा रहे हैं मलाई पनीर। मलाई पनीर के लिए मैंने 250 ग्राम से थोड़ा सा ज़्यादा पनीर लिया था। 5-6 मैंने छोटे छोटे टमाटर लिए हैं। टमाटर को मैंने ये इस तरह से कट पीस कर दिया है। अब मैंने एक कढ़ाई ली है और थोड़ा सा उसमें मैंने ऑयल डाला है। ऑयल के साथ बहुत थोड़ा सा ज़ीरा डाला है। अब मैं जो मैंने कट पीस टमाटर किया था वो टमाटर मैं इसमें डाल दूंगी और उसे थोड़ा भूनने देंगे। बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, आपको गैस को हाई फ्लेम पे ही रखना है और थोड़ा थोड़ा भूनते चले जाना है। ये अच्छे से आप भूनते रहेंगे। उसमें मैंने थोड़ा सा हल्का सा नमक डाला है, बहुत कम, और थोड़ी सी हल्दी डाल दी है। अब इसे आप फिर से वैसे ही हाई फ्लेम पे ही भूनेंगे। अब मैंने इसमें एक हरी मिर्च डाल दी है। हरी मिर्च आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं, मैंने कम डाली है। अब इसे आप वापस थोड़ा सा भून लेंगे। ये देखिए, अब ये काफ़ी हद तक भून चुके हैं। मुझे इससे ज़्यादा नहीं भूनने हैं, बस मैं अब गैस बंद कर रही हूँ और इसे थोड़ा ठंडा होने के बाद मिक्सी में पीस लेंगे। मिक्सी में मैं इसका एक बारीक पेस्ट बना दूंगी। देखिए, मैंने कुछ इस तरह से इसका पेस्ट बना दिया है। ये देखिए, बहुत बारीक मैंने पीस लिया है अच्छे से। अब इसका अच्छा पेस्ट बन चुका है। अब मैंने कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल लिया है और उसमें फिर से ज़ीरा डाला है थोड़ा। अब मैं थोड़ा सा खड़ा मसाला डालूंगी, जैसे तेज़ पत्ता, थोड़ी सी दालचीनी, थोड़ी सी लौंग, 2 लौंग डाल दिए मैंने, और थोड़ी सी इलायची डाली है, 2 से 3 छोटी छोटी इलायची। इनको मैंने हल्का सा कूट लिया था। आप साबुत भी डाल सकते हैं या अच्छे से कूट के भी डाल सकते हैं। ये देखिए, कुछ इस तरह से मैं अच्छे से इन्हें भून लूँगी जो मेरा मसाला है। और अब मैंने जो टमाटर की प्यूरी बनाई है, अब मैंने इसमें डाल दिया है। अब मैं इसे अच्छे से पकने दूंगी। अब मैं इसे मिलाती रहूँगी क्योंकि ये नीचे नहीं लगे इसलिए। अब मैंने ऊपर से थोड़ी सी आधी चम्मच इसमें हल्दी डाल दी है, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है, आधा चम्मच पिसा हुआ धनिया डाला है। जब टमाटर ऑयल छोड़ दे समझ लो ये अच्छे से पक चुका है। ये देखिए, टमाटर ने ऑयल छोड़ दिया, यानी कि ये अच्छे से पक चुका है। जिस मिक्सी में टमाटर पीसे थे उसी में पानी डाला है और ये टमाटर का पानी मैंने इसमें अच्छे से डाल दिया है। मैं अभी इसे अच्छे से मिलाऊंगी। ये देखिए, अब मुझे इसकी ग्रेवी बनानी है। ग्रेवी बनाने के लिए मैंने इसमें पानी डाला है। अब ऊपर से फ्रेश क्रीम डालेंगे। मैं अमूल की टेट्रा की फ्रेश क्रीम डाल रही हूँ। आप घर की फ्रेश क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं और घर की फ्रेश क्रीम इससे ज़्यादा अच्छी होती है। मेरे पास अभी अवेलेबल नहीं थी, इसीलिए मैंने ये डाली है। और इन्हें बस मैंने फ्रेश क्रीम बहुत कम कम मात्रा में आपको डालनी है और आपको इसको अच्छे से मिलाते रहना है। अगर ये इसको आप अच्छे से नहीं मिलाएंगे तो ये थोड़ा सा फट सा जाता है, जैसे दूध फट जाता है उस टाइप से। तो इस थोड़ा थोड़ा ही मलाई डालें और अच्छे से इसे मिलाते चले जाएं। मैंने 3 चम्मच के करीब इसमें मलाई डाली है और थोड़ी थोड़ी करके डाली है और इसको मिलाती गई हूँ लगातार। ये देखिए, कुछ इस तरह से। अब मेरे पास थोड़ा सा शिमला मिर्च, मतलब मैंने आधा शिमला मिर्च काटा है सिर्फ, इसका टेस्ट अच्छा बन जाता है इससे, वो डाला था। और पनीर के जितने भी पीसेस थे अब मैंने सारे इसमें ऐड कर दिए। अभी देखिए, अब मैं इसे अच्छे से हल्के हाथ से मिला रही हूँ। अब मैंने ऊपर से इसमें नमक ऐड कर लिया है। आप अपने स्वाद के अनुसार इसमें नमक डालें। बस अब ऑलमोस्ट तैयार हो चुका है। बस हम इसे थोड़ी देर के लिए 5 मिनट के लिए ढक देंगे। 5 मिनट के ढकने के बाद आप इसे चेक करेंगे तो ये एक तरह से तैयार हो चुका है पनीर। ये देखिए, कुछ इस तरह से।
अब मैंने इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डाला है। हरा धनिया डालने के बाद मैंने थोड़ा सा पनीर बचाया था जो मैं ऊपर से इस पर क्रश करके डालूंगी कुछ इस तरह से। इससे देखने में तो बहुत ही खूबसूरत लगता है, टेस्ट में भी बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। ये देखिए तैयार हो चुका है हमारा मलाई पनीर। आप भी ट्राई कीजिएगा और बताइए रेसिपी कैसी लगी। इसमें बिना लहसुन प्याज के बनाया है और बहुत ही कम समय में, तो आप भी प्लीज़ ट्राई कीजिएगा। Please do like, share, comment and subscribe my channel. Thank you for watching.